हेलो फेंट कैसे हैं आप दोस्तों जैसा कि आपको बताएं कि एप 52S पुराना हो चुका है अब इसके बाद अपडेट आना बहुत मुश्किल है अब हो सकते मेजर अपडेट आना इसमें बहुत दिक्कत है अभी जैसा कि इसमें देखेंगे अभी अक्टूबर का अपडेट जरूर आएगा बाइट कब आएगा यह कंफर्म नहीं था क्योंकि वह लास्ट मेजर अपडेट होने वाला एक फिफिटी तू एस के लिए आपको बता है कि सैमसंग फोर एश के लिए अपडेट देती है दो साल के लिए मेजर अपडेट रहती है बोल सकते हैं जैसे कि Android 12 पे लाउंज हुआ था था एंडरी टाइन का अपडेट आया और लास्ट एंडरीट 14 या बन सकते हैं वन्योंगे 6.0 का अपडेट इसके अंदर आने वाला है और चार साल तक security अपडेट तो आपको definitely मिलता राएगा इसके अंदर अब बात करें वन्योंगे 6.0 क दोस्तों अब बात यह है कि जैसे कि आपको बताया है कि जब भी कोई नया software लाउंज होता है तो उसका पहला beta version लाउंज होता है beta version लाउंज होता है ताकि कोई उसमें boxes हो या कुछ भी दिखकर तो उसको पहले clarify कर सके हैं जैसे कि S23 का beta version लाउंज हुआ था फिर S22 के लिए लाउंज हुआ फिर उसके बाद बहुत सारे models के लिए लाउंज होता गया होता गया आज फाइनली या वह सकते हैं कल फाइनली कोरिया में अभी इंडिया में लाउंज नहीं हुआ कोरिया के अंदर वोरियो के अंदर वनियुए 6.0 का बीटा वर्जन एंडिया में भी लाउंज हो जाएगा जैसे ही लाउंज होगा आपको सेमसंग मेंबर्स एप में जाना होगा वहां पर एक नोटिफिकेशन आईगी और डारेक्ली आप बीटा में एक्सिस कर पाएंगे बीटा में एक्सिस करने का फाएदा ही होता है कि जो भी फीशर्स होंगे वनियुए 6.0 के आप पहले इसमें यूज कर पाएंगे पर मेजर बात यह है कि वही है डेफिनेटली एफिटी वीटा टेस्टर रिलीज होगा इंडिया के अंदर तो सबसे पहले वीडियो अपने इसमें मैं अपडेट करूँगा तो ऐसी नए अपडेट के लिए मेरे चनल करूँ सब्सक्राइब करें नोडिश पहले कर दे रहा है ताकि आपके फ्रेंट्स अब तक यह वीडियो पहुंच को है तैंक्यू सो मच सर